एक ऐसा मंदिर जहां दिखता है साक्षाथ शैतान एक ऐसा मंदिर जहां काप जाती है रुह एक ऐसा मंदिर जहां होते हैं नर्क के दर्शन यह है नर्क मंदिर विभत्स वहशियाना वाहिया यहां आकर आपको इन में से कुछ भी लग सकता है लेकिन यह सच है कि यह एक मंदिर है मंदिर यह शब्द सुनते ही मन में देवी देवताओं की मूर्ती और भक्ती में माहोल की तस्वीर आती है लेकिन थाइलेंड के चियांग माई शहर में एक ऐसा मंदिर है जहां श्रद्धालू देवी देवता नहीं बलकि नर्क के दर्शन के लिए आते हैं यहां भक्त किसी देवता की पूजा नहीं करते बलकि मृत्यों के बाद आत्माओं द्वारा पापों के लिए मिलने वाली सजाओं को देखने आते हैं मंदिर में कई मूर्त्या हैं जो पाप के बदले नर्क में दी जाने वाली पीडाओं को दर्शाती हैं यह मंदिर सनातन और बोध धर्म से प्रेरित है इस मंदिर की सभ्यता और संस्कृति पर भी काफी हद तक भारत्य प्रभाव देखा जा सकता है थाइलेंड की राजधानी बैंकोक से लगभग 700 किलो मीटर दूर चियांगमाई शहर में लगभग 300 मंदिर हैं लेकिन यह नर्क मंदिर अपने आप में न केवल अनूठा है बलकि अपनी तरह का पूरी दुनिया का एक लोता मंदिर है इस मंदिर को बनाने का मूल विचार एक बोध भिक्षु का था वे लोगों को बताना चाहते थे कि पाप करने और पीड़ा पहुँचाने का परिणाम अंत में दुखदाई होता है इसी से प्रेरित होकर उन्होंने नर्ग की परिकल्पना करते हुए एक ऐसा मंदिर बनवाया जहां लोग मृत्यू के बाद आत्मा द्वारा भोगे जाने वाले कश्टों को देख सकें इस मंदिर में लोग अपने पापों का प्राश्चित और पश्चाताप करने के लिए आते हैं इस मंदिर को वैट में कैट नोई टेंपल भी कहा जाता है स्थानिय लोगों में मान्यता है कि जो यहां की दर्शन कर लेता है वो अपने पापों का प्राश्चित कर लेता है